हेलो एवरीवन, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों आज की वीडियो हम लोग देखेंगे डिफरेंशिएशन के ऑल फार्मूलाज जो आपके क्या होंगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को कवर करेंगे, ठीक है, aakalan k sabhi sutra. तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, एक एक फॉर्मूले को अच्छे से समझना है, कैसे हम फॉर्मूले को याद करेंगे और कैसे उसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें समझते हुए चलेंगे। आपको क्या करना है, एक जगह अच्छे से नोट कर लेना है ताकि आपको रिवाइज करने में और याद करने में परेशानी ना हो, बार बार वीडियो ना देखना पड़े, ठीक है बच्चों। तो आपको नोट जरूर करना है और समझते हुए चलना है ताकि आप जब एक्सरसाइज लगाओ तो वहां पे कोई दिक्कत ना हो, ठीक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला formula है इसका जो वो क्या है कि डी बाई डी एक्स। इसका मतलब समझ लो, देखो हम किसी भी चीज़ का डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, ये जो लिखा होता है एक्स वाई जेड, यहाँ पे जो भी लिखा होगा उसके रिस्पेक्ट में करना होता है, उसके सापेक्ष अवकलन करना है, ठीक है। तो हम जितने भी फॉर्मूले याद करेंगे एक्स के सापेक्ष अवकलन में याद करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक। तो d by d x, x की पावर एन का, एक्स की पावर एन का। अगर यहाँ पे कुछ और आता है तो हम लोग वो एक्सरसाइज में कैसे वहाँ पे formula बनाते हैं उसको वहाँ पे समझ लेंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, पहले यहाँ पे ये सारे फॉर्मूले याद कर लो, मैं इसी से थोड़ा बहुत एक दो मिनट का है वो चीज़ हम लोग वहीं पे सवालों में समझ लेंगे। चलो तो पहला formula क्या होता है, x की पावर n का। ध्यान रखना ये नीचे x होगा, ऊपर पावर में क्या होगा, n होगा, क्या होगा, n। तो ये formula होता है एन एक्स की power n minus one, n x की पावर n माइनस वन। अब समझ लेते हैं इसको कैसे अप्लाई करेंगे, एन एक्स की पावर n माइनस वन, ठीक। अब इसमें समझने वाली बात क्या है, एक तो चीज ये समझने कि n जो है वो क्या है, एनी नंबर है, n कोई भी नंबर हो सकता है, एनी नंबर कोई भी नंबर हो सकता है, प्लस का माइनस का या है वो भिन्न में भी हो सकता है, ठीक। चलो जैसे यहाँ पे हमने लिख दिया है, एक दो देख लेते हैं इसको कैसे करना है। D by D x, x की पावर दस, d by d x, x की पावर माइनस के पाँच, और यहाँ पे d by d x, x की power seven, d by d x आपको दिया एक्स की power three by two, d by d x of x की पावर माइनस का पंद्रह। आप कुछ भी बना सकते हो, ठीक है। देखो माइनस की पावर भी ले ली हमने, प्लस की भी ले ली और फ्रैक्शन में भी ले ली। चलो कैसे करेंगे, हमने यहाँ पे सीखा नीचे x होगा ऊपर पावर में n, तो पावर जो होती है वो आगे आती है बच्चों, फिर x लिखते हैं और n में से कम कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो पावर क्या है यहाँ पे दस, तो ये दस आगे आ जाएगा, नीचे x है तो ये x आ जाएगा, और दस में से एक कम कर लेंगे तो कितना हो जाएगा नौ। डायरेक्ट आप एक कम करके लिखोगे, ठीक। यहाँ पे देखो माइनस पाँच है, पहले ये सात वाला देखो, सात पावर आगे आएगी, फिर x लिखेंगे, सात से कम करेंगे तो छः। बहुत आसान है, कितना मजा आ रही ना। हाँ यहाँ पे देखो अब ये माइनस वाले समझ लो, तो देखो माइनस है तो कोई दिक्कत नहीं है, जो पावर में जो है उसको n मान लेंगे, तो n आगे आता है, फिर x लिखते हैं। अब n में एक कम करेंगे तो अभी तक यहाँ पे देखो दस में कम कर रहे थे, नौ सात में कम किया छह, लेकिन माइनस में जब एक कम करोगे तो वो बढ़ जाता है, माइनस पांच माइनस वन, माइनस पांच माइनस वन, तो क्या होगा माइनस के छह, क्या होगा माइनस के छह हो जाएगा। समझ पा रहे हैं ना बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये माइनस पंद्रह आगे आ जाएगा, x की पावर माइनस पंद्रह से कम करेंगे तो माइनस का सोलह।
चलो अब एक देख लेते हैं जो भिन्न में होगा, तो भिन्न में भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। थ्री बाई टू जो पावर होती है वो आगे लिख दो, फिर एक्स लिखो, थ्री बाई टू से एक कम करोगे तो क्या आ जाएगा वन, वन बाई टू। जैसे यहाँ three by two minus one, LCM लोगे तो टू आएगा, थ्री माइनस ये हो जाएगा थ्री माइनस के टू, क्या हो जाएगा थ्री माइनस, तो वन अपॉइंट टू बचेगा बच्चों, कितना बचेगा one upon two, three upon two से कम करोगे तो वन अपॉइंट टू। समझ गए कैसे इस फॉर्मूले को अप्लाई करना है, तो उम्मीद है समझ गए होंगे। चलो आगे इसी में समझ लेते हैं अगला formula क्या होगा। तो देखो यहाँ पे देखो अब की बार x की पावर n है। अब आपको एक दो फॉर्मूले डायरेक्ट याद रखने हैं, जैसे x लिख दे यहाँ पे, x केवल x, तो उसका क्या होता है वन होता है, क्या होता है वन, केवल x का क्या होता है one. D by D x आपको याद रखना है कांस्टेंट। अब कांस्टेंट वाली बात, ये वाली बात अच्छे से समझनी है। पहले x का वन कैसे होता है यहाँ समझ लो एक मिनट। जैसे यहाँ लिखा है d by d x, x की पावर वन, केवल x लिखा है तो उसका वन होता है। कैसे होता है, इस x को देखो, इस x को हम लोग लिख सकते हैं x की पावर वन लिख सकते हैं कि नहीं। अब जो पावर है वो आगे आ जाएगी, x में x लिखेंगे फिर पावर में कम करेंगे तो जीरो बचेगा, एक से एक कम करेंगे तो जीरो बचेगा, और किसी नंबर की पावर जीरो क्या होता है बच्चों वन, तो वन इंटू वन क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा। तो इसलिए x केवल x का क्या हो जाता है वन हो जाता है, क्या हो जाता है वन। तो ये दो नंबर हो गया। अब तीन नंबर में समझ लो d by d x constant, constant क्या होता है ये एक बात समझ लोगे तो पूरी जितनी भी एक्सरसाइज है आपको वहां पे दिक्कत नहीं आएगी। कांस्टेंट का मतलब है यहाँ डी बाई डी एक्स जिसका भी कर रहे हैं, ये जो कांस्टेंट दिया यहाँ पे जो भी फंक्शन दिया गया है, जैसे यहाँ पे हम लिखते हैं d by d x f x, ये एफ एक्स क्या हो गया फंक्शन, कुछ भी फंक्शन होता हो सकता है, वो एल्जेब्रिक हो, ट्रिग्नोमेट्रिक हो, एक्सपोनेंशियल हो, आपका लॉगरिथमिक हो, जो भी फंक्शन होगा उसमें अगर x नहीं दिख रहा है, जिसके सापेक्ष कर रहे हैं, यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, अगर इसमें x नहीं दिख रहा है तो वो पूरा कांस्टेंट है। पूरा क्या है कांस्टेंट, कहीं भी x नहीं दिख रहा तो पूरा क्या है कांस्टेंट। और कांस्टेंट का अवकलन क्या होता है बच्चों जीरो। कांस्टेंट मतलब अचर, अचर मतलब जो कभी ना बदले, ठीक है, कांस्टेंट है, नियत है, तो उसका अवकलन क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा जीरो। उम्मीद है ये तो समझ गए होंगे। चलो इसको मिटाते फिर इसके आगे देखते हैं। अगला formula क्या है चार नंबर। तो आपको याद रखना है कि डी बाई डी एक्स, अगर यहाँ पे देखो ये तो x है, ये x की पावर n हो गया, अगर यही चीज नीचे आ जाए जैसे वन अपॉन एक्स की पावर n, तो नीचे आ जाए तो क्या करेंगे डी बाई डी एक्स जैसे लिखा है x की पावर तीन, वन अपॉन एक्स की पावर तीन लिखा है, तो अगर ये ऊपर होता तो ये formula होता, अब नीचे है तो क्या करेंगे, एक कुछ बच्चे क्या करेंगे इसको ऊपर ले जाके माइनस का बनाएंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे, तो आपको सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है अच्छी बात है, लेकिन आपको डायरेक्ट याद रखना है क्योंकि सवालों में जब आएगा बड़े बड़े सवालों में तो वहां पे इसका भी करोगे तो टाइम बेकार करोगे। तो आपको क्या याद रखना है, जितनी पावर नीचे दी गई है वो ऊपर माइनस में लिख दो और नीचे पावर में एक बढ़ा दो, माइनस तीन अपॉन एक्स की पावर चार। जैसे वन अपॉन एक्स की पावर पाँच का करना है डी बाई डी एक्स, तो नीचे कितनी पावर है पाँच, तो ऊपर माइनस पाँच, नीचे पावर में एक बढ़ा दो, ठीक है। तो इसका जनरल formula क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स की पावर एन मान लिया हमने, एन कुछ भी हो सकता है, तो ऊपर एन माइनस में लिखोगे, नीचे पावर में एक बढ़ा दोगे, एन प्लस वन, एन में एक बढ़ाओगे तो एन प्लस वन, समझ गए। चलो अगला formula पांच नंबर में क्या आएगा, डी बाई डी एक्स, जैसे यहाँ पे लिख दे रूट एक्स, ये याद रखना है, रूट एक्स का आपको बहुत जरूरी है याद करना, ये भी सवालों के बीच में आता है। तो one upon two root x होता है, one upon two root x आता कैसे है, जैसे d by d x, root x को लिख सकते हैं हम लोग, रूट का मतलब होता है आधी पावर, क्या होता है आधी पावर, आधी पावर होता है तो पावर ये आगे आती है, अब पावर का formula लग जाएगा ये वाला, तो पावर आगे आएगी, फिर पावर में एक कम करेंगे तो एक बट्टे दो से एक कम करेंगे तो माइनस एक बट्टे दो आ जाएगा, कितना आ जाएगा माइनस का एक बट्टे दो। तो अब इसको माइनस एक बट्टे दो नीचे लाएंगे तो प्लस की पावर हो जाएगी। अब एक बट्टे दो, किसी की पावर एक बट्टे दो तो उसको क्या लिख सकते हैं रूट में, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू और रूट एक्स, ठीक है, ये ऐसे आता है, तो इसको भी आपको याद रखना है। तो ये हमारे पांच फॉर्मूले हो गए बच्चों, सारे समझते हुए भी चल रहे हैं हम लोग, और आप साथ साथ लिखते भी चलो ताकि बार बार आपको वीडियो ना देखना पड़े जब भी आप इसको रिवाइज करो, ठीक। पांच फॉर्मूले ये हो गए। अब देखो अगला formula क्या बनेगा हमारा, तो आगे जो फॉर्मूले बनते हैं वो होते हैं, देखो छः number d by d x, यहाँ पे ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स, देखो ई की पावर एक ऐसा फंक्शन है जिसका आप चाहे डिफ्रेंशिएशन करो चाहे क्या करो इंटीग्रेशन, ये बदलता नहीं है, हमेशा एक एक जैसा ही रहता है, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स। अगला जो है सात number d by d x a की पावर एक्स, ए की पावर एक्स, ए की पावर एक्स। अब ये ई क्या है, देखो ई तो यहाँ पे फिक्स रहेगा, ए मतलब कोई नंबर हो सकता है, जैसे दो की पावर एक्स, तीन की पावर एक्स, पाँच की पावर एक्स, ठीक है, यहाँ पे ई फिक्स रहेगा, ए मतलब बदलता रहेगा। तो ये हो जाता है ए की power x into log a base e, a की power x into log a base e, log a base e, ठीक। अभी इसमें और हम इसमें अंतर समझेंगे। चलो यहाँ पे देखो आठ number d by d x log x का, किसका बच्चों लॉग एक्स का, तो लॉग एक्स का देखो क्या होता है वन अपॉन एक्स, ध्यान रखना। अब इसके में हमको कंफ्यूजन हो सकती है, जब आपके लॉग के बेस में कुछ नहीं दिया जाता है तो हम लोग क्या मान लेते हैं, हमेशा ई मानते हैं, और लॉग एक्स बेस ई क्या होता है वन अपॉन एक्स, चाहे वो ई लिखा हो चाहे ना लिखा हो, अगर कुछ नहीं है तो ई मानेंगे, अगर इसके अलावा लिखेगा तो फिर वही मान के चलेंगे। जैसे उसने लिख दिया लॉग एक्स बेस में ए, ए का मतलब दो तीन चार पाँच कुछ भी हो सकता है, तो इसका क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स तो होता ही होता है, वन अपॉन एक्स होता ही होता है, इनटू में लॉग ई बेस ए और जुड़ जाता है, क्या जुड़ जाता है लॉग ई बेस ए, ये नौ नंबर है, क्या है लॉग एक्स बेस ए का one upon x log e base a, log e base a. इसको और मॉडिफाई कर लो तो वन अपॉन एक्स, अब इसको लॉग को नीचे लागू तो लॉग की प्रॉपर्टी से बेस ऊपर आ जाएगा, ये इंटरचेंज हो जाता है, लॉग ए बेस ई बन जाएगा, क्या बन जाएगा लॉग ए बेस ई। किसी किसी बुक में या आंसर मैच करने के लिए आपको ऐसे भी करना पड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया नौ नंबर। यहाँ पे कुछ दिया हो बच्चों चाहे ना दिया हो तो इसको ई मान के चलेंगे, ठीक। अब ये सात नंबर और एक नंबर में कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी बच्चों, क्या होता है कंफ्यूजन यहाँ पे देख लो क्या होता है, आइए समझते हैं। जैसे हमें करना हो d by d x तीन की पावर एक्स और d by d x x की पावर तीन। देखो एक जैसे ही लगते हैं लेकिन अंतर है। ये वाला देखो, ये वाला जो है तीन की पावर एक्स, नीचे ए है, नीचे ए का मतलब कोई नंबर हो सकता है, पावर में क्या है एक्स, और ये वाला नीचे एक्स है ऊपर पावर में एन है, एन का मतलब कुछ भी हो सकता है। देखो एक्स की पावर एन, तो यहाँ पे तो ये लग रहा है नीचे एक्स है और यहाँ पे ऊपर एक्स है तो ये वाला लगेगा, तो ये ए की पावर एक्स का काम कर रहा है, ये एक्स की पावर एन का, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, पावर आगे आती है पावर में कम कर देंगे, ठीक। इसका क्या हो जाएगा, ए की पावर एक्स का, ए की power x into log a base e, तो थ्री की power x into log a base e, a का मान कितना है थ्री, थ्री और बेस में ई। समझ गए बच्चों, समझ गए कि नहीं समझ गए? तो कमेंट में आप बता देना कि हाँ क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए इतने नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसके आगे हम लोग देखते हैं। अब इसके आगे हैं जो हमारे ट्रिग्नोमेट्रिकल और इनवर्स फंक्शन के formula, तो वो लोग हम लोग कैसे समझेंगे आइए देखते हैं। ये सारे फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है बच्चों, आपको अच्छे से याद करने हैं। अगला क्या है देखो, डी बाई डी एक्स अगर हमें करना हो साइन एक्स का, किसका, साइन एक्स का। अगला दो number d by d x cos x का। आप नंबरिंग जो पहले हो गए हैं उसको आगे से स्टार्ट करना, ठीक है। हम तो कहीं से भी लिख सकते हैं लेकिन आप उसके आगे ही से लिखना ताकि आपको कंप्लीट याद रहेगा हाँ इतने फॉर्मूले हैं। D by d x tan x का, किसका, टेन एक्स का। अगला डी बाई डी एक्स किसका पढ़ेंगे हम लोग, कॉट एक्स, एंड अगला किसका पढ़ेंगे, कॉट के बाद सेक एक्स, सेक एक्स और d by d x cosec x का, किसका, कॉसेक एक्स। तो ये छह ये हो गए, ठीक है। अब इनको कैसे हम लोग को क्या क्या होता है ये समझ लेते हैं। साइन एक्स का डिफरेंशिएशन अगर हम लोग कर रहे हैं तो कॉस एक्स होता है बच्चों, क्या होता है, कॉस एक्स, क्या होता है, कॉस एक्स। कॉस एक्स का जो होता है वो होता है माइनस के साइन एक्स, क्या होता है, minus sine x. D by d x of tan x, tan x का होता है सेक स्क्वायर एक्स, क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स। साथ साथ बोला करो। कॉट एक्स का माइनस के cosec square x, cosec square x, sec x का sec x into tan x और कॉसेक एक्स का माइनस के cosec x into cot x, cot x, ठीक। अब बच्चों ये याद कैसे करने, किसी में माइनस आ रहा है किसी में प्लस आ रहा है, तो इसके लिए भी एक ट्रिक समझ लो। यहाँ पे देखो सी कॉस कॉट सी से स्टार्ट हो रहा है, कॉस एक्स सी से स्टार्ट हो रहा है, जितने सी से स्टार्ट होते हैं उनके माइनस आते हैं। देखो कॉस का माइनस साइन, कॉट का माइनस कॉसेक स्क्वायर, कॉसेक का माइनस कॉसेक इंटू कॉट, ठीक। अब ये यूज कैसे करोगे, जैसे हम यहाँ पे लिख दें, जैसे यहाँ पे हम लिख दें, आपको दे दें थ्री साइन एक्स, तो तीन तो आपका कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, d by d x sine x का हो जाएगा कॉस एक्स, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, ठीक। साइन एक्स का क्या हो जाएगा कॉस एक्स। अब ये तीन कांस्टेंट क्यों बाहर आएगा, तो इसके लिए एक formula होता है, इन फॉर्मूलों के आगे लिखना, जहां पे हम लोगों ने वो कहाँ तक हो गए थे, हाँ सात आठ आठ नौ तक हो गए थे ना, उसमें दिख रहा है अभी थोड़ा थोड़ा यहाँ पे हमको, आपको नहीं दिख रहा होगा, तो उसमें दस नंबर में लिखना बच्चों। जैसे यहाँ पे लिखा है a x square plus b x plus c, ये कोई फंक्शन दिया है। तो डिफ्रेंशिएशन में अगर बीच में प्लस माइनस लगा है, यहाँ पे क्या लगा है, प्लस माइनस, तो डिफ्रेंशिएशन का सबसे मल्टीप्लाई हो जाता है। जैसे ये ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर है तो उसका सबसे मल्टीप्लाई होता है, ऐसे ही इसमें भी होता है। Plus d by d x b x plus d by d x c, यहाँ पे प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगला नौ नंबर हो गया, अगला दस नंबर में क्या बने, वो दस नंबर ये हो गया ग्यारह, यहाँ से आप बारह, ये तेरह नंबर, चौदह नंबर, हम ही नंबर डाल देते हैं, सही रहेगा, पंद्रह, सोलह और ये सत्रह, ठीक है बच्चों। अगला इसमें क्या हो जाएगा, जैसे डी बाई डी एक्स आपको करना हो, यहाँ पे कोई सी नंबर है, कोई भी कांस्टेंट है, उसके साथ कोई भी फंक्शन दिया है, कांस्टेंट के साथ कोई भी फंक्शन दिया गया अगर आपको, तो सी आपका कांस्टेंट बाहर आ जाएगा और आप केवल डी बाई डी एक्स का करोगे, इस फंक्शन का करोगे, एफ एक्स, एफ एक्स मतलब कोई फंक्शन होगा, ठीक है, उसका करोगे, सी कांस्टेंट बाहर आ जाता है, और केवल कांस्टेंट है तो उसका क्या होता है, जीरो होता है, क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है, समझ गए। केवल कांस्टेंट का जीरो कैसे होता है तो ये हम लोग लास्ट में समझ लेंगे, ठीक, पहले फॉर्मूले लिख लेते हैं, कैसे होता है वो भी हम बता देंगे। तो इन नंबरिंग बच्चों अभी आपने नोट नहीं किया होगा, रफली नोट कर रहे हो तो आप फिर बाद में अच्छे से साफ साफ लिख लेना, ठीक। चलिए ये हो गए। अब देखते हैं इसके इनवर्स लग जाएगा, साइन इनवर्स कॉस इनवर्स, तो उसके क्या बनते हैं, आइए वो भी इधर साइड में हम लोग लिख लेंगे। तो सेवनटीन के बाद eighteen number, d by d x sine inverse x, sine inverse x. अगला d by d x cos inverse x, differentiation of आपका टेन इनवर्स एक्स, टेन के बाद क्या आएगा बच्चों, cot inverse x, d by d x of cot के बाद सेक इनवर्स एक्स, और d by d x sec के बाद आएगा कॉसेक इनवर्स एक्स। इनके क्या हो जाएंगे, तो देखो बहुत ही आसान है, आपको याद करना बहुत आसान है। 18, 19, 20, 21, 23 और 24, ठीक। चलो देखो कैसे याद करोगे। साइन इनवर्स एक्स का बच्चों होता है one upon under root one minus x square, one upon under root one minus x square. Cos inverse x का बस यही सेम लिख दो, one upon under root one minus x square, तो सेम लिख दिया आपका होगा। अंतर क्या है, अंतर है ये माइनस का होता है, किसका होता है माइनस, ये प्लस का होता है, ये माइनस का। टेन इनवर्स एक्स का जो होता है one upon one plus x square, cot का बस सेम लिख दो, बस माइनस लगा दो, one upon one plus x square. Sec inverse x का बच्चों one upon x under root में एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब ये ज़्यादा सही तब होता है जब एक्स पे मॉड लगा दो, किसी किसी अच्छी बुकों में दिया होता है, बाकी आप मॉड नहीं लगाओ तो कोई दिक्कत नहीं, गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। मॉड लगा दो तो अच्छा लगेगा। आप कॉसेक इनवर्स एक्स का आप बताओगे, क्यों बताओगे, क्योंकि देखो साइन का हमने बताया one upon under root one minus x square, cos का बस सेम है, माइनस लगा दिया, क्या लगा दिया माइनस। टेन का बताया one upon one plus x square, cot का सेम है, बस माइनस लगा दिया। सेक का one upon mod x under root में x square minus one, cosec का सेम है, बस क्या लगा देंगे माइनस लगा देंगे, क्या लगाएंगे minus, minus one upon mod x under root x square minus one. तो उम्मीद है यहाँ तक समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब एक दो फॉर्मूले और हैं उनको भी समझ लेते हैं, तो इनको अच्छे से नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, बाद में नोट कर लेना। चलो आगे देखते हैं आगे फॉर्मूले क्या बनेंगे।
देखो अगला जो formula है वो क्या होगा, d by d x of, जैसे दो फंक्शन आपको फर्स्ट इंटू सेकंड, दो फंक्शन आपको इंटू में दिए गए, जैसे यहाँ पे समझ लो, जैसे यहाँ पे लिख दे थ्री एक्स स्क्वायर और डी बाई डी एक्स। अभी हमने बताया था अगर कांस्टेंट है तो वो कांस्टेंट बाहर निकाल लेंगे, तीन कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, केवल किसका करेंगे, एक्स स्क्वायर का, किसका करेंगे, एक्स स्क्वायर का। तो थ्री एक्स स्क्वायर का पावर आगे आ जाएगी और पावर से कम कर देंगे, दो से कम करेंगे एक, तीन दूनी छः एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो कांस्टेंट था, अगर आप मान लो ऐसे दे दे एक्स इंटू साइन एक्स, दोनों नंबर में कोई कांस्टेंट ना हो तो दोनों का एक साथ तो कोई formula पढ़ा ही नहीं हमने, तो वहां पे ये वाला formula यूज करते हैं। इसको बुकों में आप देखोगे तो यू वी मेथड बोलते हैं, ऐसे लिख देते हैं यू और इसको बी मान लेते हैं, लेकिन हम यू वी और पी क्यू कुछ नहीं मानेंगे, हम लोग फर्स्ट और सेकंड मानेंगे। क्या मानेंगे, फर्स्ट और सेकंड। इसको याद करने की ट्रिक भी बता देंगे, आप भी के मैटर से सॉल्व कर देंगे इसको, आप बिल्कुल अच्छे से समझ लोगे, ठीक। चलो ये क्या है, अगला नंबर है जो भी है वो उसको लिख लेना वहाँ पे। यहाँ पे देखो फर्स्ट इंटू सेकंड, अगर दो फंक्शन ऐसे इंटू में दिए हैं, कांस्टेंट नहीं है एक भी, तो कोई बाहर नहीं आएगा, तो दोनों में हम क्या करेंगे, एक को फर्स्ट मान लेंगे, एक को सेकंड। तो first function d by d x second function plus second function और d by d x first function, d by d x first function. क्या चाहते हम ऐसे याद करवाएंगे? नहीं यार, अभी बताएंगे ना कैसे याद करना है आपको। हमने कहा नहीं आप ही के मैटर से सॉल्व करेंगे इसको। D by d x first into second, दो फंक्शन अगर इंटू में तो आपको याद कैसे करना है, first d by d x second plus second d by d x first. लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं ना कैसे याद करना, वो बता रहे हैं, पहली को छोड़ो दूसरी का अवकलन प्लस दूसरी को छोड़ो पहली का अवकलन। फर्स्ट और सेकंड दो नंबर है, पहली को छोड़ो दूसरी का अवकलन, दूसरी छोड़ो तो पहली का अवकलन। कुछ और मॉडिफाई लोगे तो उनको कैसे याद करना, पहली छोड़ो दूसरी को पकड़ो प्लस दूसरी को छोड़ो और पहली को पकड़ो, ये हो जाएगा, आप लगा दोगे इसको और आंसर आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा है एक्स क्यूब और साइन एक्स, तो यहाँ दो फंक्शन है ना बच्चों, ये फर्स्ट मान लोगे, इसको क्या मानोगे सेकंड, तो कैसे लगाओगे, फर्स्ट फंक्शन और d by d x second function plus second function और d by d x of first function, ऐसे ही तो करोगे। पहली को देखो छोड़ दिया, दूसरी का अवकलन प्लस दूसरी को छोड़ दिया पहली का अवकलन, तो अब बस इसको सॉल्व कर दो। एक्स क्यूब का तो एक्स क्यूब रहेगा बाहर है, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स, क्या हो जाएगा cos x plus sine x बाहर है तो ऐसे ही रहेगा, d by d x x cube का क्या हो जाएगा, देखो एक्स की पावर एन का काम कर रहा है ना, तो पावर आगे आएगी थ्री एक्स स्क्वायर, पावर से कम कर देंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक। अभी ये तो केवल हमने formula याद किया, अप्लाई कैसे करना ये सीखा है, बाकी एक्सरसाइज में इसको अच्छे से समझेंगे। चलो अगला formula देखते हैं। अभी यहाँ पे कुछ ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस फॉर्मूले फॉर्मूले समझ रहे हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट formula क्या है बच्चों, डी बाई डी एक्स। अब ये दो फंक्शन इंटू में थे, अब मान लो यही अपॉन में आ जाए, फर्स्ट अपॉन सेकंड आ जाए, तो यहाँ पे भी बहुत सिंपल है, यहाँ पे भी सिंपल है। इसको you upon we से याद करोगे तो कठिन लगता थोड़ा। क्या करोगे, second function d by d x first function minus first function d by d x Second function upon second का होल स्क्वायर, पूरे का अपॉन है, ध्यान रखना। बस इतने फॉर्मूले हैं आपको याद करने हैं। Second d by d x first minus first d by d x second upon second का होल ऑफ स्क्वायर, ठीक है बच्चों। ये लास्ट formula था, यहीं तक के हैं याद करने। अब एक छोटे मोटे चुटर मुटर फॉर्मूले हैं, वो जब एक्सरसाइज कर रहे हैं वहीं पे आ जाते हैं भाई, कोई अलग से नहीं बचा है, ठीक। चलो अब देखो, हमने बताया था कि डी बाई डी एक्स कांस्टेंट का जीरो कैसे होता है, आइए उसको समझ लेते हैं। कांस्टेंट का जीरो कैसे होता है समझ लेते हैं। ये फॉर्मूले एक चार्ट बना लेना, अच्छे से नोट कर लेना उसको। जैसे यहाँ पे लिखा है d by d x constant, constant मतलब होता है अचर, ठीक है, इसका जीरो होता है, क्या होता है जीरो। अब कैसे होता है ये समझ लेते हैं। तो देखो d by d x constant का मतलब होता है जिसमें एक्स ना हो, जैसे कोई भी नंबर ले लो, पाँच ले लो, दस, तीन, चार, पाँच, ठीक। अब किसी नंबर की पावर आप जानते हो क्या होता है, जीरो वन होता है। कोई भी नंबर हो, एनी नंबर, उसकी पावर अगर जीरो तो वो वन होता है, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं डी बाई डी एक्स पाँच गुणे में एक लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, पाँच ही तो है ये। इसको हम और अगर लिखना चाहें तो पाँच इंटू एक्स की पावर जीरो लिख सकते हैं। एक्स की पावर जीरो का मान तो वन होता है, तो वन को लिख सकते हैं एक्स की पावर जीरो। अब देखो हमने कहा अगर एक्स के साथ कोई कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, केवल d by d x किसका करेंगे, एक्स की पावर जीरो का। एक्स की पावर जीरो किसका formula बनना है, एक्स की पावर एन का नहीं बनना है, बोलो। तो एन आगे आता है और पावर में कम कर लेते हैं, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। तो ये पाँच ऐसे ही है, ये जीरो आगे आएगा, एक्स की पावर जीरो माइनस वन, ये कुछ भी हमें नहीं मतलब है, पूरे नंबर में देखो जीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है तो जीरो हो जाएगा, क्या हो जाएगा जीरो। हमें कुछ और देखना ही नहीं है, अगर कितना भी बड़ा नंबर हो उसमें जीरो का मल्टीप्लाई कर दो तो पूरा क्या हुआ जीरो हो जाएगा। तो कांस्टेंट का अवकलन बच्चों क्या होता है जीरो, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों ये फॉर्मूले आपको अच्छे से समझ में आए गए होंगे। अगर समझ में आए, वाकई में अच्छे से समझ में आए तो इस वीडियो को शेयर करें, यही हमारी मेहनत होगी और कुछ नहीं। आपसे चाहते हैं कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और वीडियो को दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए, ठीक है, ताकि हमारा भी मोटिवेशन बढ़े। और आप ये बताइए नेक्स्ट वीडियो में कौन से चैप्टर के फॉर्मूले पढ़ना चाहेंगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है, तो उसका आपको वीडियो जल्दी मिल जाएगा। ओके, इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं। थैंक यू बच्चों, जय हिंद।